हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल में। दोस्तों आज के इस वीडियो में भूगोल के कुछ Important Questions है तो उनको देखेंगे दोस्तों। तो वीडियो काफ़ी बड़ा होने वाला है तो वीडियो पर अंत तक बने रहिए। दोस्तों इस तरह के क्वेश्चन काफ़ी एग्जाम में बार बार पूछे गए हैं तो वीडियो को जरूर देखें। अगर आपको वीडियो अच्छा लगता है तो इसको लाइक करें और फर्स्ट टाइम चैनल पर विजिट कर रहे हो आप तो चैनल को सब्सक्राइब करें। तो चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं। प्राचीन भूगोल का जनक किसे कहा जाता है दोस्तों? तो प्राचीन भूगोल का जनक कहा जाता है हिकेटियस को। प्राचीन भूगोल का जनक है हिकेटियस। और मानव भूगोल के लेखक किसे कहा जाता है? तो मानव भूगोल के लेखक है फ्रेडरिक रेटजेल। मानव भूगोल के लेखक कौन है? फ्रेडरिक रेटजेल। उल्काओं की चमक घटना है किसकी? आयन मंडल की। उल्काओं की घटक की चमक घटना किसकी है? आयन मंडल की घटना है उल्काओं की चमक। बढ़ते दोस्तों आगे, माओरी आदिवासी पाए जाते हैं। माओरी आदिवासी एक जनजाति होती है, तो ये जनजाति कहाँ पर पाई जाती है? तो दोस्तों माओरी आदिवासी पाई जाती है न्यूजीलैंड में। और सबसे बड़ा रेल मार्ग है विश्व का, तो वो हो जाएगा ट्रांस साइबेरियन, जो कहाँ है? रूस में है। ये ये विश्व का सबसे बड़ा रेल मार्ग है ट्रांस साइबेरियन। आगे बढ़ते दोस्तों, एस्किमो बर्फ का मकान क्या कहलाता है? एस्किमो बर्फ के मकान को क्या कहते हैं? इग्लू कहलाता है। Important Questions है दोस्तों, ये कई बार पूछा गया है। नीलगिरी पर्वत किसका एक उदाहरण है? तो नीलगिरी पर्वत उदाहरण हो जाएगा भ्रंशोत पर्वत का। नीलगिरी पर्वत किसका उदाहरण है? भ्रंशोत पर्वत का। और अरावली पर्वत उदाहरण है किसकी? अवशिष्ट पर्वत की। अरावली पर्वत, या अरावली पर्वतमाला किसका उदाहरण है? तो अवशिष्ट पर्वत की। ये अरावली पर्वत दोस्तों भारत में पाई जाती है। भूकंपीय तरंगे पहले पता चलती है अधिकेंद्र पर। भूकंपीय तरंगे पहले कहाँ पता चलती है? तो अधिकेंद्र पर। गल्फ स्ट्रीम व लेब्राडोर जल धाराएं है, तो गल्फ स्ट्रीम तो ठंडी हो जाएगी, लेब्राडोर, गल्फ स्ट्रीम तो गर्म हो जाएगी, लेब्राडोर हो जाएगी ठंडी जलधारा। अब दोस्तों ये गल्फ स्ट्रीम और लेब्राडोर कहाँ है की जलधारा है? तो ये अटलांटिक महासागर की जलधारा है, गल्फ स्ट्रीम व लेब्राडोर जलधारा। अंगूर उत्पादन और मछली पालन किससे संबंधित है? तो अंगूर उत्पादन को कहते हैं विटिकल्चर से, और मछली पालन को कहा जाता है पिसीकल्चर। बोर्नियो द्वीप कहाँ स्थित है? तो ये स्थित है हिंद महासागर में। कहाँ है दोस्तों बोर्नियो द्वीप? तो बोर्नियो द्वीप है हिंद महासागर में।
पवनद्वीप कहाँ पर है? तो ये भारत और श्रीलंका के बीच मन्नार की खाड़ी में। पवनद्वीप कहाँ पर है? तो भारत और श्रीलंका के बीच मन्नार की खाड़ी में। एक डिग्री देशांतर की सर्वाधिक दूरी होती है भूमध्य रेखा पर। एक डिग्री देशांतर की सर्वाधिक दूरी कहाँ होती है? तो वो होती है भूमध्य रेखा पर। दो ज्वारों के बीच कितना समय का अंतराल होता है? तो 12 घंटे 26 मिनट का समय का अंतर होता है दो ज्वारा के बीच। दोस्तों वीडियो ये सारे क्वेश्चन सारे काफ़ी इंपॉर्टेंट है। अगर आपको वीडियो अच्छा लग रहा है तो इसको वीडियो को लाइक भी करते रहिए। पश्चिमी तथा पूर्वी घाट श्रेणियां है, कहाँ पर है ये? पश्चिमी तथा पूर्वी घाट श्रेणियां तो नीलगिरी पहाड़ी में। पश्चिमी तथा पूर्वी घाट श्रेणियां हो जाएगी नीलगिरी की पहाड़ियों में। पृथ्वी पर वस्तु का भार सर्वाधिक होता है कहाँ पर? ध्रुवों पर। पृथ्वी पर वस्तु का भार सर्वाधिक कहाँ पर होता है? तो ये होता है ध्रुवों पर। भूमध्य सागर का प्रकाश स्तंभ क्या कहलाता है? स्ट्रोम्बोली ज्वालामुखी। भूमध्य सागर का प्रकाश स्तंभ कहलाता है स्ट्राम्बोली ज्वालामुखी। एक डिग्री अक्षांश के बीच की दूरी कितनी होती है? तो 111 किलोमीटर की दूरी होती है एक डिग्री अक्षांश के बीच। और एक डिग्री देशांतर के बीच की दूरी होती है 111.3 किलोमीटर। तो दोस्तों दोनों के बीच अंतर कितना आ रहा? कुल 300 मीटर का। एक डिग्री अक्षांश और एक डिग्री देशांतर के बीच में। अंतर्राष्ट्रीय तिथि रेखा कहा जाता है 180 डिग्री देशांतर रेखा को। कब से कहा जाता है? तो सन अठारह सौ चौरासी से। अंतर्राष्ट्रीय तिथि रेखा कहा जाता है 180 डिग्री देशांतर रेखा को। कोडईकनाल कहाँ स्थित है? पालनी पर्वत श्रेणी में। कोडईकनाल स्थित है पालनी पर्वत श्रेणी में। श्रीलंका के उत्तरी और दक्षिणी भाग को अलग करता है एलिफेंटा पास। श्रीलंका के उत्तरी और दक्षिणी भागों को कौन अलग करता है? तो एलिफेंटा पास। दो देशांतर रेखाओं के बीच की दूरी क्या कहलाती है? तो कहलाती है गोरे। दो देशांतर रेखाओं के बीच की दूरी को क्या कहते हैं? गोरे कहते हैं। भूमध्य सागरीय जलवायु उपयुक्त है किसके लिए? फलों के लिए। भूमध्य सागरीय जलवायु किसके लिए उपयुक्त है? तो वह है फलों के लिए। विश्व मौसम विज्ञान संगठन का मुख्यालय कहाँ पर है? तो वो जाएगा जेनेवा में। विश्व मौसम विज्ञान संगठन का मुख्यालय है जेनेवा में। विश्व की सबसे व्यस्त व्यापारिक नदी का नाम क्या है? तो वह है राइन नदी। विश्व की सबसे व्यस्त व्यापारिक नदी राइन नदी।
भूमध्य सागर की कुंजी किसे कहते हैं? तो जिब्राल्टर जल संधि को। इसे भूमध्य सागर की जल कुंजी कहा जाता है, जिब्राल्टर जल संधि को। हीरे की खान कहाँ पर है? किम्बरले, दक्षिण अफ्रीका में। यहाँ पर हीरे की खान मौजूद है। और सोने की खान कहाँ पर है दोस्तों? जोहान्सबर्ग, दक्षिण अफ्रीका में। दोनों कहाँ है? हीरा और सोना अफ्रीका में ज़्यादा है। हीरे की खान किम्बरले और सोने की खान जोहान्सबर्ग। सर्वाधिक वर्षा अंकित की जाती है भूमध्य रेखीय पर। सर्वाधिक वर्षा कहाँ पर अंकित की जाती है? भूमध्य रेखीय पर। अखबारी कागज का उत्पादक देश कौन सा है? तो वह है कनाडा। यहाँ पर अखबारी कागज सबसे ज़्यादा होता है कनाडा में। लक्षद्वीप का सबसे बड़ा द्वीप कौन सा है? तो आउंड्रोट। लक्षद्वीप का सबसे बड़ा द्वीप है आउंड्रोट। और एशिया की सबसे लंबी नदी का नाम क्या है? यांगटीसी क्यांग। ये एशिया की सबसे लंबी नदी यांगटीसी क्यांग। सर्वाधिक भूकंप कहाँ पर आते हैं? तो वो आते हैं प्रशांत महासागर में। ये विश्व का सबसे बड़ा महासागर है, तो भूकंप भी यहाँ पर ही सबसे ज़्यादा आता है प्रशांत महासागर में। रबर फसल है कहाँ की? भूमध्य रेखीय जलवायु की। रबर कहाँ की फसल है? भूमध्य रेखीय जलवायु की। और जापान का नागासाकी कहाँ स्थित है? क्यूश द्वीप पर। जापान का नागासाकी स्थित है क्यूश द्वीप पर। वायुमंडल का सबसे निचला स्तर उसे क्या कहते हैं? तो वायुमंडल के सबसे निचले स्तर को कहा जाता है क्षोभ मंडल। यहाँ पर मौसमी घटनाएं होती है, तो वायुमंडल का सबसे निचला स्तर है क्षोभ मंडल। ओजोन परत को नुकसान पहुंचाने वाली प्रमुख गैस कौन सी है? तो वह सी एफ सी, क्लोरोफ्लोरोकार्बन। ये ओजोन परत को सबसे ज़्यादा नुकसान पहुंचाती है। पर्ल टावर कहाँ स्थित है? संघाई में। पर्ल टावर कहाँ स्थित है दोस्तों? संघाई में। ज्वालामुखी उद्धार क्षेत्र कहलाता है क्रेटर। ज्वालामुखी उद्धार क्षेत्र क्या कहलाता है? तो कहलाता है क्रेटर। बायोटेक पार्क कहाँ पर अवस्थित है? लखनऊ में। बायोटेक पार्क अवस्थित है लखनऊ में। भारत का सबसे पहला जल विद्युत कारखाना स्थापित किया गया है दार्जिलिंग में। भारत का सबसे पहला जल विद्युत कारखाना का स्थापित किया गया है तो दोस्तों दार्जिलिंग में स्थापित किया गया है। और चंदन का वृक्ष मिलता है कर्नाटक राज्य में। यहाँ पर चंदन के वृक्ष ज़्यादा पाए जाते हैं कर्नाटक में। ज्वार भाटा उत्पन्न होने का कारण क्या है? ज्वार भाटा किस लिए उत्पन्न होता है? तो चंद्रमा व सूर्य के गुरुत्वाकर्षण के कारण। ज्वार भाटा का उत्पन्न होने का कारण है सूर्य और चंद्रमा का गुरुत्वाकर्षण। सबसे बड़ा प्रायद्वीप है अरब प्रायद्वीप। ये सबसे बड़ा प्रायद्वीप है।
संसार में दिन और रात बराबर कब होते हैं? तो एक तो होता है इक्कीस मार्च को और दूसरा होता है तेईस सितंबर को। इस टाइम दिन और रात दोनों बराबर अवधि के होते हैं। प्रेरी प्रदेश का मुख्य उत्पाद क्या है? तो वह है गेहूं। प्रेरी प्रदेश का मुख्य उत्पाद है गेहूं। सबसे छोटा महासागर कौन सा है? तो आर्कटिक महासागर को सबसे छोटा महासागर कहा जाता है, आर्कटिक महासागर को। पनामा नहर किसको जोड़ती है? तो एक तो अंटार्कटिक और प्रशांत महासागर को। तो दोस्तों पनामा नहर किनको जोड़ती है? सिर्फ महासागर को ही जोड़ती है। किसे? अंटार्कटिक और प्रशांत को, इसको जोड़ती है पनामा नहर। सूर्य का आंतरिक भाग क्या कहलाता है? फोटोस्फीयर। सूर्य का आंतरिक भाग क्या कहलाता है? फोटोस्फीयर। हिंद महासागर का सर्वाधिक गहरा गर्त कौन सा है? तो वो हो जाएगा सुंडा। हिंद महासागर का सर्वाधिक गहरा गर्त है सुंडा। विषुवतीय प्रदेशों में वर्षा होती है संवहनीय। विषुवतीय प्रदेशों में वर्षा किस प्रकार की होती है? तो संवहनीय वर्षा होती है। कुल्लू घाटी कहाँ स्थित है? तो धौलाधार और पीर पंजाल श्रेणियों के बीच स्थित है कुल्लू घाटी। विश्व की गहरी खाई मारियाना ट्रेंच कहाँ स्थित है? तो स्थित है प्रशांत महासागर में। विश्व की गहरी खाई मारियाना ट्रेंच स्थित है प्रशांत महासागर में। यूराल पर्वत सीमा निर्धारण का कार्य करता है एशिया और यूरोप के बीच का। यूराल पर्वत सीमा निर्धारण का कार्य करता है एशिया और यूरोप के बीच का। माउंट मैकिले किस पर्वत श्रेणी की चोटी है? तो वह रॉकीज, जो उत्तरी अमेरिका में है। तो माउंट मैकिले पर्वत चोटी है रॉकीज की। कहाँ पर है वो रॉकीज? उत्तरी अमेरिका में। एशिया का मृत सागर उदाहरण है रिफ्ट घाटी का। एशिया का मृत सागर किसका उदाहरण है? तो रिफ्ट घाटी का। अभ्रक उत्पादन में भारत का स्थान कौन सा है? तो अभ्रक उत्पादन में भारत का स्थान है प्रथम। सबसे ज्यादा अभ्रक कहाँ पाया जाता है? भारत में पाया जाता है। नीलगिरी की सर्वोच्च चोटी का नाम क्या है? तो दोदा बेटा। नीलगिरी की सर्वोच्च चोटी का नाम है दोदा बेटा। अगर दोस्तों आपको वीडियो अच्छा लग रहा है तो वीडियो को सब्सक्राइब भी, चैनल को सब्सक्राइब भी करते रहिए आप। रेगुर मिट्टी की प्राप्ति होती है लावा से। रेगुर मिट्टी की प्राप्ति किससे होती है? लावा से। दोस्तों ऐसे ही हर टॉपिक की, हर टॉपिक की ऐसी ऐसी बड़ी वीडियो आती रहेगी, तो आप हमसे जुड़ जाइए। और जुड़ने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। नर्मदा और ताप्ती नदियों के बीच स्थित है सतपुड़ा पर्वतमाला। नर्मदा और ताप्ती नदियों के बीच स्थित है सतपुड़ा पर्वतमाला। कपास उत्पादन में अग्रणी राज्य कौन सा है भारत का? तो वही महाराष्ट्र।
जहाँ पर कपास सबसे ज़्यादा उत्पादन होता है महाराष्ट्र में। चिल्का झील जिसे लेगुन झील भी कहते हैं, ये कहाँ पर स्थित है? तो महानदी और गोदावरी के मुहानों के बीच स्थित है। चिल्का झील महानदी और गोदावरी के मुहानों पर स्थित है। विश्व में पहला स्थापित बिजली घर कौन सा है? तो वह यूएसए में। विश्व में पहला स्थापित बिजली घर है यूएसए में। फूलों की घाटी चमोली स्थित है उत्तराखंड में। फूलों की घाटी चमोली कहाँ स्थित है? उत्तराखंड में। मकराना संगमरमर की खाने है राजस्थान में। ये मार्बल के लिए होती है दोस्तों, तो संगमरमर की खाने कहाँ पर है? राजस्थान में। अंतर्राष्ट्रीय दिनांक रेखा गुजरती है बेरिंग स्ट्रेट से। अंतर्राष्ट्रीय दिनांक रेखा कहाँ से गुजरती है? बेरिंग स्ट्रेट से। भारत में सबसे पहला तेल कूप था डिगबोई तेल कूप। भारत में सबसे पहला तेल कूप था डिगबोई। थल और समुद्र समीर बनने का कारण क्या है? तो संवहन। थल और समुद्र समीर बनने का प्रमुख कारण क्या है? तो संवहन। क्वार्ट्ज बनता है सिलिकॉन ऑक्साइड से। क्वार्ट्ज किससे बनता है दोस्तों? सिलिकॉन ऑक्साइड से बनता है क्वार्ट्ज। और व्यापारिक पवनें चलती है उपोष्ण उच्च दाब से। व्यापारिक पवनें किससे चलती है? उपोष्ण उच्च दाब से। भारी जल तैयार किया जाता है ट्राम्बे में। भारी जल किससे तैयार किया जाता है? ट्राम्बे में। सबसे अधिक नौगम्य दो नदियां कौन सी है? तो गंगा और ब्रह्मपुत्र। भारतीय उपमहाद्वीपीय का सबसे पुराना भूखंड है वो है प्रायद्वीपीय भारत। भारतीय उपमहाद्वीपीय का सबसे पुराना भूखंड है प्रायद्वीपीय भारत। और सबसे ऊंचा जोग जलप्रपात है कर्नाटक में। सबसे ऊंचा जोग जलप्रपात कहाँ पर है? तो वो जाएगा कर्नाटक में। प्रायद्वीपीय भारत की बड़ी नदी कौन सी है? तो वो है गोदावरी। प्रायद्वीपीय भारत की बड़ी नदी है वो है गोदावरी नदी। और प्रशांत महासागर का प्रवेश द्वार है पनामा नहर। प्रशांत महासागर का प्रवेश द्वार है पनामा नहर से। विश्व का सबसे व्यस्त हवाई अड्डा है केनेडी परमाणु। विश्व का सबसे व्यस्त हवाई अड्डा है केनेडी परमाणु। सबसे बड़ा केंद्र है, शक्ति केंद्र है तारापुर। शक्ति का केंद्र है तारापुर। चूना पत्थर, डोलोमाइट, बलुआ पत्थर आदि अवसादित चट्टानों के उदाहरण कहाँ पर है? तो ये भारत में पाए जाते हैं। चूना पत्थर, डोलोमाइट, बलुआ पत्थर और अवसादित चट्टानें कहाँ पाई जाती है दोस्तों? तो ये भारत में पाई जाती है। विश्व की सबसे लंबी पर्वतमाला कौन सी है? तो वह एंडीज पर्वतमाला। ये विश्व की सबसे लंबी पर्वतमाला है एंडीज पर्वतमाला।
इंग्लिश चैनल अलग करता है किसे? फ्रांस को यूनाइटेड किंगडम से। इंग्लिश चैनल अलग करता है फ्रांस को यूके से। महासागरीय जल का तापमान होता है पाँच डिग्री सेंटीग्रेड से तैंतीस डिग्री सेंटीग्रेड तक। महासागर होते हैं दोस्तों जितने भी, तो उनका जल होता है पानी, उसका तापमान कितना होता है? तो पाँच डिग्री सेंटीग्रेड से लेकर तैंतीस डिग्री सेंटीग्रेड तक। सबसे बड़ी प्रवाल भित्ति है ग्रेट बैरियर रीफ, ये सबसे बड़ी प्रवाल भित्ति है। अटलांटिक महासागर में उठने वाले चक्रवाती तूफान है हरिकेन्स कहते हैं उसे। अटलांटिक महासागर पर उठने वाले चक्रवाती तूफान को क्या कहा जाता है? हरिकेन्स। और रेड इंडियन प्रमुख जाति है किसकी? उत्तरी अमेरिका की। रेड इंडियन किसकी प्रमुख जाति है? तो उत्तरी अमेरिका की। नील नदी का उद्गम स्थल है विक्टोरिया झील। नील नदी का उद्गम स्थल क्या है? तो वो जाएगा विक्टोरिया झील। अटकामा मरुस्थल कहाँ स्थित है? चिली अमेरिका में। अटकामा मरुस्थल स्थित है चिली अमेरिका में। और पृथ्वी अपने अक्ष पर घूमती है पश्चिम से पूर्व की ओर। पृथ्वी अपने अक्ष पर किस प्रकार घूमती है? तो पश्चिम से लेकर पूर्व की ओर घूमती है। नर्मदा और ताप्ती नदियां बहती है पश्चिम की ओर। नर्मदा और ताप्ती नदियां बहती है पश्चिम की ओर बहती है। और अंटार्कटिका महाद्वीप स्थित है दक्षिणी ध्रुव पर। अंटार्कटिका महाद्वीप कहाँ स्थित है? तो दक्षिणी ध्रुव पर स्थित है। विश्व का सबसे गहरा और बड़ा महासागर कौन सा है? तो उसका नाम है प्रशांत महासागर। विश्व का सबसे बड़ा और गहरा महासागर है प्रशांत महासागर। अंध महासागर किसे कहते हैं? अंटार्कटिक महासागर को। अंध महासागर कहा जाता है अंटार्कटिक महासागर को। और टिटिकाका झील कहाँ पर स्थित है? दक्षिण अमेरिका में। टिटिकाका झील स्थित है दोस्तों दक्षिण अमेरिका में। भारत एवं विश्व का न्यूनतम वर्षा वाला क्षेत्र है लेह। ये दोस्तों भारत का भी और विश्व का भी न्यूनतम वर्षा, सबसे कम वर्षा होती है यहाँ पर, यह है जम्मू कश्मीर में। काली मिट्टी का निर्माण हुआ है बेसाल्ट चट्टानों से। काली मिट्टी का निर्माण किससे हुआ दोस्तों? तो बेसाल्ट चट्टानों से। और देश का सबसे बड़ा बंदरगाह है वो है मुंबई, उसको कहते हैं नवा सेवा। ये देश का, भारत का सबसे बड़ा बंदरगाह है। एशिया के क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे छोटा देश है ये। एशिया में सबसे छोटा देश है क्षेत्रफल की दृष्टि से, वो है मालदीव।
ब्राजील के कौवा बाग कहलाता है फजेंडा। ब्राजील के कौवा बाग क्या कहलाता है? तो कहलाता है फजेंडा। और पृथ्वी को बांटा गया है चौबीस समय कटिबंधों में। पृथ्वी को बांटा गया है चौबीस समय कटिबंधों में। ग्रीनविच कहाँ स्थित है? यूके में। ग्रीनविच स्थित है दोस्तों यूनाइटेड किंगडम में। अक्षांश रेखाओं की कुल संख्या कितनी हो जाएगी? तो 180 होती है। अक्षांश रेखाओं की संख्या कितनी है? 180। देशांतर रेखाओं की संख्या कितनी है? तो हो जाएगी 360। देशांतर रेखाओं की संख्या कितनी है? 360 देशांतर रेखा है। और एंडीज पर्वत उदाहरण है वलित पर्वत का। एंडीज पर्वत किसका उदाहरण है? एक वलित पर्वत का। स्ट्राम्बोली ज्वालामुखी कहाँ पर स्थित है? लिपारी में। स्ट्राम्बोली ज्वालामुखी स्थित है लिपारी में। ओजोन परत अवस्थित है समताप मंडल में। ओजोन परत कहाँ स्थित है दोस्तों? तो वो स्थित है समताप मंडल में। और रसायन मंडल कहलाता है मध्य मंडल। रसायन मंडल क्या कहलाता है? मध्य मंडल। और हवाई जहाज वायुमंडल के किस मंडल में उड़ते हैं? तो समताप मंडल में उड़ते हैं हवाई जहाज। भारत का सबसे बड़ा द्वीप है मध्य अंडमान। भारत का सबसे बड़ा द्वीप कौन सा है? मध्य अंडमान। और वोल्गा नदी कहाँ पर गिरती है? कैस्पियन सागर में। वोल्गा नदी गिरती है दोस्तों कैस्पियन सागर में। विश्व की सर्वाधिक विश्वासघाती नदी किसे कहा जाता है? हांगो नदी को। विश्व की सर्वाधिक विश्वासघाती नदी कहा जाता है हांगो नदी को। सामान्यतया डेल्टा की आकृति किस प्रकार की होती है? तो होता है त्रिभुजाकार। सामान्यतया डेल्टा की आकृति होती है त्रिभुज के आकार की। सर क्रीक रेखा कहाँ पर स्थित है? तो कच्छ के रण में स्थित है। सर क्रीक रेखा कहाँ पर स्थित है दोस्तों? तो स्थित है कच्छ के रण में। अरावली पर्वत की ऊंची चोटी है, उसका नाम क्या है? गुरु शिखर। ये अरावली पर्वत की सबसे ऊंची चोटी है गुरु शिखर। कहाँ है दोस्तों? ये राजस्थान में। इसकी ऊंचाई कितनी है? तो ये हो जाएगी 1722 मीटर। और कर्नल टाड ने इसे कहा है संतों का शिखर। ये इसकी कुल ऊंचाई है। इलायची की पहाड़ी कहाँ स्थित है? केरल में। इलायची की पहाड़ी कहाँ स्थित है? केरल में। नर्मदा नदी का उद्गम होता है अमरकंटक से। नर्मदा नदी का उद्गम किससे होता है? अमरकंटक से।
भारत का सबसे बड़ा ज्वार नदमुख स्थित है हुगली नदी के मुहाने पर। भारत का सबसे बड़ा ज्वार नदी मुख कहाँ पर स्थित है? तो स्थित है दोस्तों हुगली नदी के मुहाने पर। और भारत की सबसे बड़ी लेगुन झील है, उसका नाम क्या है? उसका नाम है चिल्का झील। ये भारत की सबसे बड़ी लेगुन झील है। भारत का सबसे गहरा बंदरगाह कौन सा है? तो विशाखापट्टनम। सबसे बड़ा तो होगा दोस्तों मुंबई, और सबसे गहरे की बात करें तो वो विशाखापट्टनम है। ये भारत का सबसे गहरा बंदरगाह है। सबसे पहले मानसून पहुंचता है केरल में। भारत में सबसे पहले मानसून कहाँ पहुंचता है? तो पहुंचता है केरल में। फॉरेस्ट सर्वे ऑफ इंडिया, जिसे एफ एस आई भी कहते हैं, ये कहाँ पर स्थित है? तो ये स्थित है दोस्तों देहरादून में। फॉरेस्ट सर्वे ऑफ इंडिया स्थित है देहरादून में। सबसे अधिक पानी सोखने वाली मिट्टी है वह है दोमट मिट्टी। ये सबसे अधिक पानी सोखने वाली मिट्टी है। भारत में काली मिट्टी का सर्वाधिक क्षेत्र है वो है महाराष्ट्र में। भारत में काली मिट्टी का सर्वाधिक क्षेत्र कहाँ है? तो वह है महाराष्ट्र में। और इलायची तथा काजू का सबसे बड़ा उत्पादक राज्य है वो है केरल। सबसे ज़्यादा इलायची और काजू कहाँ पर होते हैं? तो वो होते हैं दोस्तों केरल में। विश्व में सर्वाधिक हिरण कहाँ पर पाए जाते हैं? तो सर्वाधिक हिरण पाए जाते हैं दोस्तों भारत में, अगर पूरे विश्व की बात करें तो। रणथंभौर वन्य प्राणी अभ्यारण्य प्रसिद्ध है बाघों के लिए। रणथंभौर वन्य प्राणी अभ्यारण्य किस लिए प्रसिद्ध है? तो वह बाघों के लिए। और भारत का सबसे महंगा शहर कौन सा है? तो वह है मुंबई। ये भारत का सबसे महंगा शहर है। पोंग बांध कहाँ स्थित है? तो व्यास नदी पर। कहाँ पर है? हिमाचल प्रदेश में। पोंग बांध स्थित है दोस्तों व्यास नदी पर। और थीन बांध स्थित है रावी नदी पर पंजाब में। थीन बांध स्थित है रावी नदी पंजाब में। मकर रेखा को दो बार कौन काटती है? लिम्पोपो नदी। ये मकर रेखा को दो बार काटती है लिम्पोपो नदी। भारतवर्ष की जल क्षेत्र सीमा कितनी है? बारह नॉटिकल मील। भारतवर्ष की जल क्षेत्र सीमा है बारह नॉटिकल मील। हिमाचल पर्वत श्रेणी की सर्वाधिक ऊंचाई पर स्थित दर्रा कौन सा है? तो काराकोरम दर्रा है। इसकी ऊंचाई कितनी है? अठारह हजार दो सौ इक्यानवे फीट है। ये हिमाचल पर्वत श्रेणी की सर्वाधिक ऊंचाई पर स्थित दर्रा है काराकोरम दर्रा। एक डिग्री देशांतर में कितना अंतर होता है? चार मिनट का। एक डिग्री देशांतर में अंतर होता है चार मिनट का।
भारत की सबसे लंबी स्थलीय सीमा किसके साथ है? बांग्लादेश के साथ है। कितनी है दोस्तों? तो ये हो जाएगी चार हजार के समथिंग कुछ किलोमीटर है। तो चार हजार किलोमीटर तो एग्जैक्ट है, चार हजार किलोमीटर के लगभग है, चार हजार बयासी किलोमीटर है दोस्तों। और भारत की सबसे छोटी स्थलीय सीमा है तो वह अफगानिस्तान के साथ है, इसके साथ ही हो जाएगी अस्सी किलोमीटर तक की है। पूर्व का बोस्टन कहलाता है अहमदाबाद। पूर्व का बोस्टन क्या कहलाता है? अहमदाबाद को कहते हैं पूर्व का बोस्टन। अरुणाचल प्रदेश पहले जाना जाता था नेफा के रूप में। अरुणाचल प्रदेश पहले किस रूप में जाना जाता था? तो नेफा के रूप में जाना जाता था। और समुद्री उत्पादों का सबसे बड़ा उत्पादक है तो वह है केरल। समुद्री उत्पादों का सबसे बड़ा उत्पादक है केरल। जलोढ़ मिट्टी सर्वाधिक उपजाऊ मिट्टी में होती है, अधिकता किसकी? कार्बनिक पदार्थों की। जलोढ़ मिट्टी में सर्वाधिक अधिकता किसकी होती है? कार्बनिक पदार्थों की होती है। लाल मिर्च के उत्पादन में अग्रणी राज्य कौन सा है? वो है आंध्र प्रदेश। लाल मिर्च के उत्पादन में अग्रणी राज्य है आंध्र प्रदेश। भारत में सर्वाधिक क्षेत्र पर पाई जाने वाली मिट्टी कौन सी है? तो वह जलोढ़ मिट्टी। भारत के सर्वाधिक क्षेत्र पर पाई जाने वाली मिट्टी है जलोढ़ मिट्टी। और कावेरी जल विवाद किन दो राज्यों के बीच है? तो कर्नाटक और तमिलनाडु के बीच है। कावेरी जल विवाद है दोस्तों कर्नाटक और तमिलनाडु के बीच। नर्मदा नदी का अधिकांश भाग बहता है मध्य प्रदेश में। नर्मदा नदी का अधिकांश भाग किसमें बहता है? तो बहता है मध्य प्रदेश में। अरावली पर्वत श्रृंखला विभाजित है लूनी और व्यास नदियों के द्वारा। अरावली पर्वत श्रृंखला किसके द्वारा विभाजित है? तो लूनी और व्यास नदियों के द्वारा। एक सींग वाला गेंडा के लिए प्रसिद्ध है काजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान, जो कहाँ पर है? ये असम में है। यहाँ पर एक सींग वाला गेंडा पाया जाता है। नेशनल वुड फॉसिल पार्क कहाँ पर स्थित है? जैसलमेर, राजस्थान में। नेशनल वुड फॉसिल पार्क स्थित है जैसलमेर, राजस्थान में। भारत में सबसे पहले तेल परिष्करण संयंत्र कहाँ पर स्थापित हुआ था? डिगबोई में। कब हुआ था ये? तो सन 1901 में हुआ था तेल परिष्करण संयंत्र। सर्वोत्तम प्रकार का कोयला कौन सा होता है? एंथ्रासाइट होता है। इसमें कार्बन की मात्रा 90% तक होती है, तो ये सर्वाधिक सर्वोत्तम प्रकार का कोयला माना जाता है। और ग्रेनाइट किसका उदाहरण है? तो आग्नेय चट्टान का एक उदाहरण है ग्रेनाइट।
स्वेज नहर का निर्माण कहाँ पर हुआ था? अठारह सौ उनसत्तर ईस्वी में। स्वेज नहर का निर्माण हुआ था दोस्तों अठारह सौ उनसत्तर ईस्वी में। और स्वेज नहर का राष्ट्रीयकरण हुआ था उन्नीस सौ छप्पन में। स्वेज नहर का राष्ट्रीयकरण कब हुआ था? सन उन्नीस सौ छप्पन में हुआ था। पनामा नहर का निर्माण हुआ था उन्नीस सौ चौदह में। पनामा नहर का निर्माण कब हुआ था? तो हुआ था सन उन्नीस सौ चौदह में। और भारत की जलवायु किस प्रकार की है? तो उपोष्ण कटिबंधी मानसूनी जलवायु है। भारत की जलवायु है उपोष्ण कटिबंधी मानसूनी जलवायु। भारत में दक्षिण पश्चिम मानसून का आरंभ होता है मध्य जून से सितंबर तक। दक्षिण पश्चिम मानसून का प्रवेश होता है। भारत की सबसे बड़ी जनजाति कौन सी है? तो वह है गोंड जनजाति। यह भारत की सबसे बड़ी जनजाति है कौन सी है दोस्तों? गोंड जनजाति। और विश्व जल दिवस कब मनाया जाता है? बाईस मार्च को मनाया जाता है। विश्व जल दिवस मनाया जाता है बाईस मार्च को। क्षोभ मंडल की मोटाई बढ़ती है गर्मी में। क्षोभ मंडल की मोटाई कब बढ़ती है दोस्तों? तो बढ़ती है गर्मी में। और एशिया में विश्व का सर्वाधिक जनसंख्या घनत्व वाला देश कौन सा है? तो सिंगापुर। कहाँ पर दोस्तों? एशिया का कौन सा देश है जहाँ पर सर्वाधिक जनसंख्या घनत्व है? तो वो हो जाएगा सिंगापुर देश। एक डिग्री देशांतर की सर्वाधिक दूरी होती है विषुवत रेखा पर। एक डिग्री देशांतर की सर्वाधिक दूरी कहाँ पर होती है? विषुवत रेखा पर होती है। विश्व का सबसे ऊंचा सक्रिय ज्वालामुखी है कोटोपैक्सी, इक्वाडोर। ये विश्व का सबसे ऊंचा सक्रिय ज्वालामुखी है। और पृथ्वी की सतह के नीचे का द्रवीभूत भाग क्या कहलाता है? मैग्मा। पृथ्वी की सतह के नीचे का द्रवीभूत भाग कहलाता है या द्रवीभूत शेल कहलाता है मैग्मा। सुंडा गर्त कहाँ पर स्थित है? हिंद महासागर में। सुंडा गर्त स्थित है दोस्तों हिंद महासागर में। और वायुमंडल में सर्वाधिक मात्रा में विद्यमान अक्रिय गैस है, उसका नाम है ऑर्गन। वायुमंडल में सर्वाधिक मात्रा में विद्यमान अक्रिय गैस का नाम है ऑर्गन। क्षोभ मंडल की धरातल से ऊंचाई कितनी है? तो वह चौदह किलोमीटर। यहाँ पर ही दोस्तों मौसमी घटनाएं होती है, तो ये चौदह किलोमीटर की ऊंचाई पर है। संचार उपग्रह स्थित होता है आयन मंडल में। संचार उपग्रह कहाँ स्थित होता है? आयन मंडल में। और रोटी की डलिया कहलाता है यूक्रेन, यूरोप, इसे रोटी की डलिया कहते हैं। ग्लोब पर दाब कटिबंधों की संख्या है सात। ग्लोब पर दाब कटिबंधों की संख्या कितनी है? तो सात हो जाएगी।
वर्षा की मात्रा मापी जाती है रेगनेज से। वर्षा की मात्रा किससे मापते हैं? रेगनेज से। और भारत का दक्षिणतम द्वीप है वो है ग्रेट निकोबार द्वीप। ये भारत का दक्षिणतम द्वीप है ग्रेट निकोबार द्वीप। कालाहारी मरुस्थल कहाँ पर स्थित है? दक्षिण पश्चिम अफ्रीका में। कालाहारी मरुस्थल स्थित है दोस्तों दक्षिण पश्चिम अफ्रीका में। विश्व की सबसे चौड़ी जल संधि है वो डेविस जल संधि। ये विश्व की सबसे चौड़ी जल संधि है। और समुद्री जल की औसत लवणता कितनी होती है? पैंतीस प्रतिशत तक होती है। समुद्री जल की औसत लवणता होती है पैंतीस प्रतिशत। विश्व में सबसे ऊंचा ज्वार कहाँ पर आता है? फंडी की खाड़ी में। विश्व में सबसे ऊंचा ज्वार आता है फंडी की खाड़ी में। मरे डार्लिंग नदी कहाँ पर बहती है? तो बहती है ऑस्ट्रेलिया में। मरे डार्लिंग नदी बहती है ऑस्ट्रेलिया में। डंकन पास कहाँ पर स्थित है? तो दक्षिणी अंडमान तथा छोटा अंडमान के बीच। डंकन पास स्थित है दक्षिणी अंडमान तथा छोटा अंडमान के बीच। भारत कहाँ पर स्थित है? उत्तर पूर्वी गोलार्ध में। भारत स्थित है दोस्तों उत्तर पूर्वी गोलार्ध में। तुलबुल परियोजना संबंधित है झेलम नदी से। तुलबुल परियोजना किससे संबंधित है? तो झेलम नदी से संबंधित है। एशिया का बंजर भूमि है थार का मरुस्थल। एशिया का बंजर भूमि है थार का मरुस्थल। सहारा मरुस्थल कहाँ पर स्थित है? उत्तरी अफ्रीका में। सहारा मरुस्थल स्थित है उत्तरी अफ्रीका में। और पारे उत्पादन में अग्रणी देश कौन सा है? तो वह जाएगा स्पेन। सर्वाधिक प्रवासी जनसंख्या पाई जाती है संयुक्त राज्य अमेरिका और कनाडा में। सर्वाधिक प्रवासी जनसंख्या। जकार्ता का प्राचीन नाम क्या है? बटाविया। जकार्ता का प्राचीन नाम क्या हो जाएगा? तो वह बटाविया। गंधक उत्पादन में अग्रणी देश कौन सा है? तो वह यूएसए। गंधक उत्पादन में अग्रणी देश है अमेरिका। विश्व का सबसे बड़ा मोटर वाहन कार उद्योग केंद्र स्थित है डेट्रॉइट उत्तरी अमेरिका में। विश्व का सबसे बड़ा मोटर वाहन कार उद्योग केंद्र स्थित है डेट्रॉइट उत्तरी अमेरिका में। और दक्षिणी अमेरिका के वृक्ष रहित घास का मैदान कहलाता है पंपास। कहाँ पर? दक्षिण अमेरिका के। रुद्र सागर का झील कहाँ पर स्थित है? मध्य प्रदेश में। रुद्र सागर झील स्थित है दोस्तों मध्य प्रदेश में। और प्रकृति का सुरक्षा बाल कहा जाता है ज्वालामुखी को।
प्रकृति का सुरक्षा वाल्व किसे कहा जाता है? ज्वालामुखी को कहा जाता है। मेटेरियोलॉजी अध्ययन होता है मौसम का। मेटेरियोलॉजी के अंतर्गत किसका अध्ययन होता है? तो वो मौसम का अध्ययन होता है। और विश्व का सबसे बड़ा नदी मुहाना डेल्टा है गंगा नदी का डेल्टा। ये विश्व का सबसे बड़ा नदी मुहाना है गंगा नदी का डेल्टा। नियाग्रा जलप्रपात स्थित है अमेरिका में। और सुंडा गर्त कहाँ पर स्थित है? तो स्थित है हिंद महासागर में। कहाँ पर है दोस्तों? हिंद महासागर में सुंडा गर्त। ग्रेट बैरियर रीफ स्थित है प्रशांत महासागर में। ग्रेट बैरियर रीफ कहाँ पर स्थित है? तो वो स्थित है प्रशांत महासागर है। और मृत सागर कहाँ स्थित है? जॉर्डन और इजराइल के बीच में स्थित है। सिटी ऑफ गोल्डन गेट किसे कहा जाता है? सैन फ्रांसिस्को नगर को। सिटी ऑफ गोल्डन गेट कहा जाता है सैन फ्रांसिस्को नगर को। और एशिया का क्षेत्रफल कितना है? चौवालीस मिलियन वर्ग किलोमीटर। ये एशिया का क्षेत्रफल है। कितना है दोस्तों? लगभग साढ़े चार करोड़ किलोमीटर स्क्वायर के लगभग है। विषुवत रेखा पर एक दिन की अवधि कितनी होती है? तो बारह घंटे की होती है। विषुवत रेखा पर एक दिन की अवधि हो जाती है बारह घंटे की। पृथ्वी एक घंटे में कितना घूमती है? तो पंद्रह डिग्री देशांतर। पृथ्वी एक घंटे में घूम लेती है पंद्रह डिग्री देशांतर के लगभग। और पृथ्वी की आयु का आकलन किया जाता है यूरेनियम डेंटिंग विधि के द्वारा। पृथ्वी की आयु का आकलन किस प्रकार करते हैं? यूरेनियम डेंटिंग विधि के द्वारा करते हैं। चीन की स्थलीय सीमा कितने देशों से लगती है? तो वो लगती है तेरह देशों से। रेडियो तरंगे परावर्तित होती है आयन मंडल से। रेडियो तरंगे किससे परावर्तित होती है? आयन मंडल से। और यूरेनियम उत्पादन में अग्रणी देश कौन सा है? तो वह है कनाडा। यहाँ पर यूरेनियम सबसे ज़्यादा पाया जाता है। ज्वार सबसे ऊंचा होता है जब सूर्य, चंद्रमा और पृथ्वी एक सीधी रेखा में होते हैं, उस समय ज्वार सबसे ऊंचा होता है। अंतरिक्ष में दो बिंदुओं की पृथकता दूरी कहलाती है आयतन। अंतरिक्ष में दो बिंदुओं की पृथकता दूरी क्या कहलाती है? तो कहलाती है आयतन। बहिर्मंडल में किस गैस की प्रधानता होती है? तो हाइड्रोजन एवं हीलियम की। बहिर्मंडल में किस गैस की प्रधानता होती है? तो हाइड्रोजन और हीलियम की। चाय उगाई जाती है अत्यधिक ठंडे प्रदेशों में। चाय कहाँ पर उगाई जाती है दोस्तों? तो अत्यधिक ठंडे प्रदेशों में उगाई जाती है चाय। और टोडा जनजाति है नीलगिरी पहाड़ी की। टोडा जनजाति कहाँ की है? यह है नीलगिरी पहाड़ियों की। सर्वाधिक जनजातियाँ कहाँ पाई जाती है? तो भारत में ये पाई जाती है मध्य प्रदेश राज्य में। सर्वाधिक जनजातियाँ पाई जाती है मध्य प्रदेश राज्य में।
आगे बढ़ते दोस्तों, पूर्वी तट कहलाता है कोरोमंडल तट। पूर्वी तट कहलाता है कोरोमंडल तट। और कोयला पाया जाता है अवसादी चट्टानों में। कोयला कहाँ पाया जाता है दोस्तों? तो कोयला पाया जाता है अवसादी चट्टानों में पाया जाता है। जस्ता उत्पादन में अग्रणी देश कौन सा है? तो जस्ता के उत्पादन में अग्रणी देश हो जाएगा, उसका नाम है कनाडा। ये जस्ता उत्पादन में अग्रणी देश है। पेट्रोलियम पाया जाता है अवसादी चट्टानों में। पेट्रोलियम कहाँ पाया जाता है? अवसादी चट्टानों में पाया जाता है पेट्रोलियम। एस्चुअरी का निर्माण करती है नर्मदा एवं ताप्ती नदी। एस्चुअरी का निर्माण करती है नर्मदा और ताप्ती नदियां। घाटशिला किस लिए प्रसिद्ध है? तो वह तांबे के लिए प्रसिद्ध है घाटशिला। किस चट्टान में जीवाश्म नहीं मिलता है? तो आग्नेय व रूपांतरित चट्टान में। इन चट्टानों में दोस्तों जीवाश्म नहीं मिलता है। बेलाडीला लौह अयस्क खान है कहाँ पर है? छत्तीसगढ़ में। बेलाडीला लौह अयस्क खान कहाँ पर है? तो हो जाएगी दोस्तों छत्तीसगढ़ में। भारत की प्रमुख खाद्य फसल का नाम क्या है? तो चावल है। ये भारत की प्रमुख खाद्य फसल है और चावल उत्पादन में अग्रणी राज्य भी या अग्रणी देश कौन सा है? वह भारतीय विश्व में। और सबसे ज़्यादा चावल ही उगाए जाते हैं भारत में, इसके बाद गेहूं आता है। पृथ्वी पर मरुभूमि होने की सर्वाधिक संभावना तेईस डिग्री अक्षांश के आसपास है। पृथ्वी पर मरुभूमि होने की संभावना है तेईस डिग्री अक्षांश के आसपास। पृथ्वी पर घने वन मिलते हैं भूमध्य रेखा पर। पृथ्वी पर घने वन कहाँ पर मिलते हैं? तो मिलते हैं दोस्तों भूमध्य रेखा पर। ब्लैक हिल्स कहाँ पर स्थित है? अमेरिका में। ब्लैक हिल्स स्थित है अमेरिका में। और केसर उत्पादित करने वाला एकमात्र भारतीय राज्य है वो जम्मू कश्मीर, जहाँ पर सबसे ज़्यादा केसर का उत्पादन होता है। कौन सा राज्य दोस्तों केसर उत्पादन में भारत का एकमात्र? तो उसका नाम है जम्मू कश्मीर। एक फेदम में कितने फुट होता है? तो छः फुट होता है। एक फेदम में कितने फुट होता है दोस्तों? एक फेदम में होता है छः फुट।
प्यासी भूमि का महाद्वीप किसे कहा जाता है? ऑस्ट्रेलिया को। प्यासी भूमि का महाद्वीप कहा जाता है ऑस्ट्रेलिया को। न्यू मूर द्वीप कहाँ पर स्थित है? बंगाल की खाड़ी में। न्यू मूर द्वीप स्थित है बंगाल की खाड़ी में। किस पर्वतमाला को सह्याद्री के नाम से भी जाना जाता है? तो पश्चिमी घाट को। किस पर्वतमाला को सह्याद्री के नाम से भी जाना जाता है? पश्चिमी घाट को। मेरीकल्चर संबंधित है समुद्री जीवों के उत्पादन से। मेरीकल्चर संबंधित है समुद्री जीवों के उत्पादन से। भद्रावती लौह इस्पात कारखाना है कर्नाटक में। भद्रावती लौह इस्पात कारखाना कहाँ है दोस्तों? तो वह कर्नाटक में। उर्वरक उत्पादन केंद्र अलवाई है, वह केरल में। ब्रिज टाउन राजधानी है बारबाडोस देश की। ब्रिज टाउन किस देश की राजधानी? बारबाडोस देश की। और विश्व की सबसे ऊंची नौकायन झील है टिटिकाका, कहाँ पर है? दक्षिण अमेरिका में। ये विश्व की सबसे ऊंची नौकायन झील है। मॉन्ट्रियल संलेख संबंधित है ओजोन अवक्षय से। मॉन्ट्रियल संलेख संबंधित है ओजोन अवक्षय से। और डबलिन किस देश की राजधानी है? तो वो आयरलैंड की। डबलिन किस देश की राजधानी दोस्तों? तो वह आयरलैंड की। और हैम्बर्ग शहर किस देश में स्थित है? तो वह जर्मनी में। हैम्बर्ग शहर किस देश में स्थित है? तो हो जाएगा जर्मनी में। हेती द्वीप सागर है, है कैरिबियन सागर। हेती द्वीप किस सागर में है? तो कैरिबियन सागर में। क्षेत्रफल की दृष्टि से विश्व का सबसे बड़ा भू आवेष्टित देश कौन सा है? तो वह कजाकिस्तान। ये क्षेत्रफल की दृष्टि से विश्व का सबसे बड़ा भू आवेष्टित देश है। गोल्डन गेट ब्रिज कहाँ स्थित है? सैन फ्रांसिस्को अमेरिका में। गोल्डन गेट ब्रिज स्थित है सैन फ्रांसिस्को अमेरिका में। और हनोई किस देश की राजधानी है? तो हनोई हो जाएगी वियतनाम की राजधानी। किस देश की राजधानी है दोस्तों? वियतनाम की। ऋतु परिवर्तन पृथ्वी की किस क्रिया के द्वारा होता है? ऋतु परिवर्तन पृथ्वी की किस क्रिया के द्वारा होता है? तो सूर्य के परिक्रमण के कारण। सूर्य के परिक्रमण करता है, इससे ऋतु परिवर्तन होती है। और चंद्र ग्रहण कब होता है? जब पृथ्वी सूर्य और चंद्रमा के बीच में आ जाती है। जब पृथ्वी सूर्य और चंद्रमा के बीच में आ जाती है। ये सूर्य हो गया, ये चंद्रमा हो गया और ये आ गया दोस्तों पृथ्वी। ओके, ये आ गया पृथ्वी, इसलिए चंद्र ग्रहण होता है।
और सूर्य ग्रहण कब होता है? जब चंद्रमा और पृथ्वी के बीच, जब चंद्रमा पृथ्वी और सूर्य की बचाती, ये मान के चलो दोस्तों सूर्य तो दूर ही रहेगा और चंद्रमा कहाँ जाएगा? बीच में आ जाएगा पृथ्वी और सूर्य के। क्या आ गया? चंद्रमा। पहले बीच में क्या आ गई थी? पृथ्वी आ गई थी, अब आ गया चंद्रमा, तब होता है सूर्य ग्रहण। हिमालय की तीन समांतर श्रेणियां कौन कौन सी? हिमाद्री, हिमाचल और शिवालिक। ये हिमालय की तीन समांतर श्रेणियां हैं। गोकुर झील का निर्माण नदी की किस क्रिया के द्वारा होता है? तो वो अपरदन के द्वारा। गोकुर झील का निर्माण नदी की किस क्रिया के द्वारा होता है? तो अपरदन के द्वारा होता है। चूखा जल विद्युत केंद्र कहाँ स्थित है? तो वो भूटान में है। चूखा जल विद्युत केंद्र स्थित है भूटान में। पूर्व का मोती किसे कहा जाता है? तो कहा जाता है श्रीलंका को। पूर्व का मोती किसे कहा जाता है? श्रीलंका को कहा जाता है। और म्यांमार की जीवन धारा किस नदी को कहा जाता है? इरावती नदी को। म्यांमार की जीवन धारा किस नदी को कहते हैं? तो कहते हैं इरावती नदी को। सर्वाधिक अंगूर व जैतून उत्पादक वाला देश कौन सा है? तो इटली है। यहाँ पर अंगूर और जैतून सर्वाधिक मात्रा में उत्पादित होते हैं। यांगोन किस नदी के किनारे बसा है? तो वह इरावती नदी के किनारे। यांगोन किस नदी के किनारे बसा हुआ है दोस्तों? तो इरावती नदी के किनारे बसा हुआ है। रूर घाटी किस देश में स्थित है? तो जर्मनी में। रूर घाटी किस देश में स्थित है? तो स्थित है जर्मनी में। यूरोप का सबसे बड़ा नगर कौन सा है? तो वह लंदन। ये यूरोप का सबसे बड़ा नगर है। और विश्व का सबसे गर्म स्थल अल अजीजिया किस देश में स्थित है? तो वह लीबिया में। ये विश्व का सबसे गर्म स्थल है। येलो स्टोन पार्क स्थित है उत्तरी अमेरिका में। येलो स्टोन पार्क है दोस्तों उत्तरी अमेरिका में। एंडीज पर्वतमाला किस महाद्वीप में है? तो दक्षिण अमेरिका में। एंडीज पर्वतमाला किस महाद्वीप में? दक्षिणी अमेरिका में। किस पठार की ढाल है कि पूर्व की ओर सर्वाधिक सोयाबीन उत्पादक देश है? यूएसए में। सर्वाधिक सोयाबीन उत्पादक देश है यूएसए। सबसे बड़ा महाद्वीप कौन सा है? तो वह एशिया महाद्वीप। और सबसे छोटा महाद्वीप कौन सा है दोस्तों? ऑस्ट्रेलिया। एक महाद्वीप भी है ये और एक देश भी है ये।
स्टेनली जलप्रपात किस नदी पर है? तो वह कांगो नदी पर। स्टेनली जलप्रपात किस नदी पर है? तो वह कांगो नदी पर। एंजिल नामक विश्व का सबसे ऊंचा झरना किस देश में स्थित है? वेनेजुएला में। एंजिल नामक झरना सबसे ऊंचा झरना किस देश में स्थित है? तो वह वेनेजुएला में। अगला आता है दोस्तों, पेंटागोनिया के पठार किस महाद्वीप में स्थित है? दक्षिण अमेरिका में। पेंटागोनिया के पठार किस महाद्वीप में स्थित है? दक्षिण अमेरिका में। और संयुक्त राज्य अमेरिका का नगर लॉस एंजल्स किस प्रांत में है? तो वो हो जाएगा कैलिफोर्निया में। ग्रेट डिवाइडिंग रेंज पर्वत श्रृंखला किस महादेश में है? तो ऑस्ट्रेलिया में। ग्रेट डिवाइडिंग रेंज पर्वत श्रृंखला किस महादेश में? ऑस्ट्रेलिया में। क्वार्टसाइट का निर्माण होता है बलुआ पत्थर से। क्वार्टसाइट का निर्माण किससे होता है? तो बलुआ पत्थर से होता है। और संगमरमर उदाहरण है किसका? कायांतरित चट्टान का। संगमरमर किसका उदाहरण है दोस्तों? कायांतरित चट्टान का। यू आकार की घाटी का निर्माण किसके द्वारा होता है? हिमानी के द्वारा। यू आकार की घाटी का निर्माण किसके द्वारा होता है? तो वो होता है हिमानी के द्वारा। नॉर्थ ईस्टर्स उदाहरण है ध्रुवीय पवन का। नॉर्थ ईस्टर्स उदाहरण है ध्रुवीय पवन का। सर्वाधिक जल यान कहाँ बनता है? जापान में। सर्वाधिक जलयान कहाँ बनता है? तो बनता है जापान में। नलकूप से सबसे अधिक सिंचाई किस प्रदेश में होती है? तमिलनाडु में। नलकूप से सबसे अधिक सिंचाई किस प्रदेश में होती है? तो होती है तमिलनाडु। और तिब्बत का पठार किस प्रकार के पठार का उदाहरण है? अंतर पर्वतीय पठार का। तिब्बत का पठार किस प्रकार के पठार का उदाहरण है? अंतर पर्वतीय पठार का। मिस्ट्रल स्थानीय पवन है स्पेन एवं फ्रांस की। मिस्ट्रल पवनें कहाँ पर होती है दोस्तों? तो स्पेन और फ्रांस में। और मेस्ट्रेल स्थानीय पवनें कहाँ की है? ये उत्तरी इटली की। मिस्ट्रल और मेस्ट्रेल दोनों अलग हो जाएगा। मोनाको कहाँ पर स्थित है? इटली और फ्रांस के बीच में। मोनाको कहाँ स्थित है दोस्तों? तो इटली और फ्रांस के बीच में। और डोगर बैंक क्या है? तो उत्तरी पश्चिमी यूरोप में मछली पकड़ने का केंद्र है। डोगर बैंक क्या है? उत्तरी पश्चिमी यूरोप में मछली पकड़ने का केंद्र।
किर्गिज किस प्रदेश के निवासी को कहा जाता है? तो एशिया के स्टेपी प्रदेश। किर्गिज किस देश के निवासियों को कहा जाता है? तो एशिया के स्टेपी प्रदेश को। आइसोनिप से क्या दर्शाया जाता है? तो बर्फ गिरने के समान क्षेत्र को। बेरन आइलैंड कहाँ पर है? अंडमान निकोबार द्वीप समूह में। बेरन आइलैंड कहाँ है दोस्तों? अंडमान निकोबार द्वीप समूह में। और चूने पत्थर से निर्मित मैदान होता है काट का मैदान। चूने पत्थर से निर्मित मैदान को क्या कहते हैं? काट का मैदान कहते हैं। और दस्त लूत मरुस्थल कहाँ पर है? पूर्वी ईरान में। दस्त ए लूत मरुस्थल स्थित है पूर्वी ईरान में। इंसेलबर्ग किस से निर्मित आकृति है? तो पवन के अपरदन से। इंसेलबर्ग किससे निर्मित आकृति? पवन के अपरदन से। दूसरा बड़ा महासागर कौन सा है? तो वह अटलांटिक महासागर। यह दूसरा सबसे बड़ा महासागर है अटलांटिक महासागर। किस जलवायु प्रदेश में वर्ष भर वर्षा होती है? तो विषुवतीय रेखीय जलवायु प्रदेश में। किस जलवायु प्रदेश में वर्ष भर वर्षा होती है? तो विषुवतीय रेखीय जलवायु प्रदेश में। कौन सा प्रदेश खट्टे व रसदार फलों के लिए प्रसिद्ध है? तो भूमध्य सागरीय जलवायु प्रदेश। कौन सा प्रदेश है दोस्तों जो खट्टे व रसदार फलों के लिए प्रसिद्ध है? तो भूमध्य सागरीय जलवायु प्रदेश। किस जलवायु प्रदेश को परिश्रम का क्षेत्र कहा जाता है? तो वह पश्चिम यूरोपीय। किस जलवायु प्रदेश को परिश्रम का क्षेत्र कहा जाता है? तो पश्चिमी यूरोपीय को। पेंगुइन पक्षी कहाँ पाए जाते हैं? तो अंटार्कटिका में पाए जाते हैं। पेंगुइन पक्षी कहाँ पाए जाते हैं दोस्तों? अंटार्कटिका में। सबसे बड़ा नदी द्वीप है माजुली। कहाँ पर है ये? असम में। ये सबसे बड़ा नदी द्वीप है। कौन सा दोस्तों? माजुली, और ये असम में है। बाकू स्थान किस लिए प्रसिद्ध है? तो पेट्रोलियम कुएं के लिए। कहाँ पर है ये? अजरबैजान में, बाकू द्वीप। ड्रमलिन स्थलाकृति बनती हिमानी के द्वारा। ड्रमलिन स्थल आकृति बनती है किसके द्वारा? हिमानी के द्वारा। और कोक का निर्माण किससे होता है? तो होता है कोयले से। कोक का निर्माण किससे होता है दोस्तों? कोयले से। नई दुनिया किस महाद्वीप को कहा जाता है? उत्तरी अमेरिका को। नई दुनिया किस महाद्वीप को कहते हैं? तो उत्तरी अमेरिका को कहा जाता है नई दुनिया। चक्रवात में केंद्र का दाब होता है कि, कितना? निम्न होता है। चक्रवात में केंद्र का दाब दाब होता है वो होता है निम्न।
मोपला जनजाति कहाँ पर पाई जाती है? तो मालाबार पहाड़ियों में, केरल में। मोपला जनजाति पाई जाती है मालाबार पहाड़ियों में, केरल में। चैलेंजर गर्त स्थित है प्रशांत महासागर में। चैलेंजर गर्त कहाँ पर स्थित है दोस्तों? तो स्थित है प्रशांत महासागर में। और क्यूबेक शहर किस देश में स्थित है? कनाडा में। क्यूबेक शहर किस देश में स्थित है? तो स्थित है कनाडा में। सर्वाधिक एस्बेस्टस पाया जाता है कनाडा में। सर्वाधिक एस्बेस्टस कहाँ पाया जाता है? कनाडा में। श्रीलंका को भारत से अलग कौन करती है? तो पाक जलड मरुमध्य और मन्नार की खाड़ी, ये श्रीलंका को भारत से अलग करती है। पाक जलड मरुमध्य और मन्नार की खाड़ी। सिंधु नदी का उद्गम स्थान कहाँ है? तो तिब्बत में मानसरोवर झील में। भारत में अरब सागर की तटीय पट्टी के उत्तरी भाग को क्या कहते हैं? कोंकण। सबसे अधिक कौवा कहाँ पर होता है? कर्नाटक में। कौन होता है दोस्तों सबसे अधिक कौवा? कर्नाटक में। कोयला किस प्रकार की चट्टान है? तो वह अवसादी चट्टान। और डोलड्रम कहाँ पर अवस्थित है? भूमध्य रेखा के दोनों पट्टी की ओर। डोलड्रम अवस्थित है भूमध्य रेखा के दोनों पट्टी की ओर। कश्मीर को लद्दाख से कौन जोड़ता है? जोजिला दर्रा। कश्मीर को लद्दाख से कौन जोड़ता है? जोजिला दर्रा। और चावल का कटोरा या धान का कटोरा कहा जाता है छत्तीसगढ़ को। पंचमढ़ी उच्चतम चोटी है सतपुड़ा श्रेणी की। पंचमढ़ी उच्चतम श्रेणी है सतपुड़ा श्रेणी की। फेरेल का नियम किससे संबंधित है? तो पवनों की दिशा से। फेरेल का नियम संबंधित है पवन की दिशा से। निकोबार द्वीप समूह में कितने द्वीप है? उन्नीस। निकोबार द्वीप समूह में कितने द्वीप है? तो उन्नीस द्वीप है। भारत में उष्णकटिबंधीय शुष्क सदाबहार वन मिलता है तमिलनाडु के तटीय भाग में। भारत में उष्णकटिबंधीय शुष्क सदाबहार वन मिलता है तमिलनाडु के तटीय भाग में। गरजता चालीसा प्रचंड पचासा कहा जाता है दक्षिणी गोलार्ध के पछुआ पवन को। गरजता चालीसा प्रचंड पचासा कहा जाता है दक्षिणी गोलार्ध के पछुआ पवन को। और गोवा की राजधानी पणजी स्थित है मांडवी नदी के किनारे। गोवा की राजधानी पणजी कहाँ स्थित है? मांडवी नदी के किनारे। बांग्लादेश में गंगा और ब्रह्मपुत्र नदियों की संयुक्त धारा को क्या कहा जाता है? तो उसे कहते हैं मेघना। बांग्लादेश में गंगा और ब्रह्मपुत्र नदियों की संयुक्त धारा को कहते हैं मेघना। अरब सागर में गिरने वाली देश की सबसे लंबी नदी कौन सी है? तो वह नर्मदा नदी, अरब सागर में गिरने वाली।
भारत में सर्वाधिक मात्रा में किस रेशम का उत्पादन किया जाता है? तो मलबरी का। भारत में सर्वाधिक मात्रा में किस रेशम का उत्पादन किया जाता है? तो मलबरी रेशम का। पूर्व का स्कॉटलैंड कहलाता है मेघालय। पूर्व का स्कॉटलैंड किसे कहते हैं? तो मेघालय को कहते हैं। अगला है दोस्तों, शिवालिक श्रेणी का निर्माण हुआ है सोनोजोइक युग में। शिवालिक श्रेणी का निर्माण किस युग में हुआ है? सोनोजोइक युग में। और ऋतु प्रवास किया करता है भूटिया लोग। पूर्वी समुद्र की स्वामिनी का नाम है श्रीलंका। पूर्वी समुद्र की स्वामिनी का नाम है श्रीलंका। कल्पोंग जल विद्युत परियोजना स्थित है अरुणाचल प्रदेश में। समुद्र तल पर पृथ्वी के केंद्र के सबसे निकट स्थान है उत्तरी ध्रुव। समुद्र तल पर पृथ्वी के केंद्र के सबसे निकट स्थान है उत्तरी ध्रुव। पूर्वी तिमोर की राजधानी है दिल्ली। पूर्वी तिमोर की राजधानी दिल्ली। अंडमान और निकोबार द्वीप समूह का सर्वोच्च शिखर सेडल पीक है उत्तरी अंडमान में। और अंकोरवाट कहाँ स्थित है? कंबोडिया में। अंकोरवाट कहाँ स्थित है दोस्तों? कंबोडिया में। करीबा बांध कहाँ पर स्थित है? जाम्बेजी नदी पर। और विश्व का बड़ा मांस निर्यातक देश है, उसका नाम क्या है? अर्जेंटीना। झीलों का देश किसे कहते हैं? फिनलैंड को। झीलों का देश किसे कहते हैं? फिनलैंड को। विश्व की सबसे लंबी रिफ्ट घाटी है वह है जॉर्डन नदी घाटी। ये विश्व की सबसे लंबी रिफ्ट घाटी है। जीरो डिग्री अक्षांश तथा जीरो डिग्री देशांतर रेखा का स्थित है अटलांटिक महासागर में। जोग या गरसोप्पा जलप्रपात का नया नाम क्या है? तो महात्मा गांधी जलप्रपात। जोग या गरसोप्पा जलप्रपात का नया नाम है महात्मा गांधी जलप्रपात। पाकिस्तान की सीमा से सटे भारत के राज्य कौन से? तो जम्मू कश्मीर, गुजरात, पंजाब और राजस्थान। ये पाकिस्तान की सीमा से लगे हुए भारत के राज्य है। ग्रैंड बैंक मत्स्य पालन केंद्र स्थित है उत्तरी अमेरिका में न्यूफाउंडलैंड पर। ऊन का सर्वाधिक उत्पादक देश कौन सा है? तो वो ऑस्ट्रेलिया। ये ऊन का सर्वाधिक उत्पादक देश है। भूमध्य रेखा के निकट पाँच डिग्री उत्तरी और दक्षिणी अक्षांशों के बीच निम्न वायुदाब पेटी को क्या कहा जाता है? डोलड्रम। भूमध्य रेखा के निकट पाँच डिग्री उत्तरी और दक्षिणी अक्षांशों के बीच निम्न वायुदाब की पेटी को कहा जाता है डोलड्रम। सुनामी की प्राकृतिक त्रासदी आई थी 26 दिसंबर 2004 को। सुनामी की प्राकृतिक त्रासदी आई थी 26 दिसंबर 2004 को।
सुनामी से सर्वाधिक प्रभावित देश है इंडोनेशिया। सुनामी से सबसे ज्यादा कौन सा देश प्रभावित हुआ? तो वह था इंडोनेशिया। बाल्टोरो ग्लेशियर स्थित है बाल्टिस्तान में और सेशेल्स स्थित है हिंद महासागर में। सेशेल्स कहाँ स्थित है? हिंद महासागर में। सबसे लवणीय सागर है मृत सागर, डेड सी, इजराइल और जॉर्डन के बीच है। सुनामी से भारत का सर्वाधिक प्रभावित जिला कौन सा था? तो वह था नागापट्टिनम, तमिलनाडु का। न्यूजीलैंड में उच्च पर्वतों से उतरने वाली गर्म एवं शुष्क हवा क्या कहलाती है? नॉर्वेस्टर। न्यूजीलैंड में उच्च पर्वतों से उतरने वाली गर्म और शुष्क हवा कहलाती नॉर्वेस्टर। हम्बोल्ट या पेरुवियन ठंडी जलधारा है प्रशांत महासागर की। हम्बोल्ट या पेरुवियन ठंडी जलधारा है प्रशांत महासागर की। और हिंद महासागर का सबसे बड़ा द्वीप है मेडागास्कर। हिंद महासागर का सबसे बड़ा द्वीप है मेडागास्कर। नील नदी पर बसा सबसे बड़ा शहर है काहिरा। नील नदी पर बसा सबसे बड़ा शहर का नाम क्या है? काहिरा। आसवान बांध बना है नील नदी पर। कब बना है दोस्तों आसवान बांध? नील नदी पर। और एक भी ज्वालामुखी नहीं है ऑस्ट्रेलिया में। एक भी ज्वालामुखी किस देश में नहीं है या किस महाद्वीप में नहीं है? ऑस्ट्रेलिया में। भूकंप की तीव्रता किससे मापी जाती है? रिक्टर पैमाने से। भूकंप की तीव्रता मापी जाती है रिक्टर पैमाने से। और भूकंप तरंगीय मापी यंत्र है सिस्मोग्राफ। भूकंप तरंगीय मापी यंत्र कौन सा है? सिस्मोग्राफ। एशिया का सबसे घना बसा द्वीप कौन सा है? जावा। एशिया का सबसे घना बसा द्वीप है उसका नाम है जावा। अंतर्राष्ट्रीय तिथि रेखा के समानांतर स्थित जल संधि है बेरिंग जल संधि। अंतर्राष्ट्रीय तिथि रेखा के समानांतर स्थित जल संधि बेरिंग जल संधि। एमू और कोकाबोरा पक्षी मिलता है न्यूजीलैंड में। कहाँ मिलता है दोस्तों? न्यूजीलैंड में। एकमात्र ऐसा महाद्वीप जिससे होकर कर्क और मकर रेखा दोनों गुजरती है वो अफ्रीका महाद्वीप। जिससे कर्क रेखा और मकर रेखा दोनों गुजरती है अफ्रीका महाद्वीप से। विश्व का हीरा व्यापार का सबसे बड़ा केंद्र है वो एंटवर्प, कहाँ है? बेल्जियम, अफ्रीका में। फ्लोरिडा गर्म जलधारा है अटलांटिक महासागर की। और सबसे अधिक राष्ट्रीय उद्यान वाला राज्य है मध्य प्रदेश।
भारत का प्रथम राष्ट्रीय उद्यान एवं प्रथम बाघ संरक्षित स्थल है वह राष्ट्रीय कार्बेट पार्क उत्तराखंड। राष्ट्रीय पर्यावरण माह प्रतिवर्ष कब मनाया जाता है? 19 नवंबर से 18 दिसंबर तक। राष्ट्रीय पर्यावरण माह प्रतिवर्ष कब मनाते हैं? 19 नवंबर से 18 दिसंबर तक। और राष्ट्रीय प्राणी उद्यान है नई दिल्ली में। कहाँ है दोस्तों राष्ट्रीय प्राणी उद्यान? नई दिल्ली में। भारतीय वन्य प्राणी संस्थान कहाँ है? देहरादून उत्तराखंड में। भारतीय वन्य प्राणी संस्थान स्थित है देहरादून उत्तराखंड में। एमराल्ड आइलैंड के नाम से प्रसिद्ध है मरकत द्वीप। एमराल्ड आइलैंड के नाम से प्रसिद्ध है मरकत द्वीप। देश में झीलों तथा गांवों की सर्वाधिक संख्या किस राज्य में है? तो उत्तर प्रदेश में। सर्वाधिक आबादी भी यहीं रहती है भारत की, तो देश में झीलों तथा गांवों की सर्वाधिक संख्या है यूपी में। देश में नगरों की सर्वाधिक संख्या कहाँ पर है? तो वह तमिलनाडु में। कितने नगर है? 832 नगर है। और भारत का सबसे बड़ा जिला कौन सा है? कच्छ गुजरात। कितना क्षेत्रफल इसका? पैंतालीस हजार छह सौ बावन किलोमीटर। ये भारत का सबसे बड़ा जिला है। और भारत का सबसे छोटा जिला कौन सा है? तो माहे पुडुचेरी, 9 किलोमीटर इसका क्षेत्रफल है। इंडोनेशिया के सुमात्रा द्वीप और ग्रेट निकोबार द्वीप को अलग कौन करता है? इंडोनेशिया के सुमात्रा द्वीप और ग्रेट निकोबार द्वीप को अलग करता है ग्रेट चैनल। भूकंप का अध्ययन क्या कहलाता है? तो भूकंप के अध्ययन को कहते हैं सिस्मोलॉजी। भूकंप का अध्ययन क्या कहलाता है दोस्तों? सिस्मोलॉजी। शिव समुद्रम जलप्रपात जो कि कर्नाटक में, तो ये किस नदी पर बना हुआ है? तो ये बना हुआ है कावेरी नदी पर। शिव समुद्रम जलप्रपात बना हुआ है कावेरी नदी पर। देश की सबसे लंबी नहर कौन सी है? देश की सबसे लंबी नहर कौन सी है? तो वह है इंदिरा गांधी नहर। कहाँ पर है दोस्तों इंदिरा गांधी नहर? तो ये राजस्थान में। राजस्थान नहर जल प्राप्त करती है सतलज नदी से। राजस्थान नहर जल कहाँ से प्राप्त करती है? तो करती है सतलज नदी से। और टाइगर स्टेट कहा जाता है मध्य प्रदेश को। टाइगर स्टेट किसे कहा जाता है दोस्तों? मध्य प्रदेश को। बाघ परियोजना का शुभारंभ हुआ था 1 अप्रैल 1973 को। बाघ परियोजना का शुभारंभ कब हुआ था? 1 अप्रैल 1973 को।
विश्व की सबसे बड़ी ग्रामीण बस्ती है कोलकाता। विश्व की सबसे बड़ी ग्रामीण बस्ती कौन सी है? कोलकाता। और किस वर्ष जनगणना में नगरीय समूह एवं महानगरीय की संकल्पना जोड़ी गई? तो उन्नीस सौ इक्यावन में। पृथ्वी का एकमात्र उपग्रह कौन सा है? तो उसका नाम है चंद्रमा। ये पृथ्वी का एकमात्र उपग्रह है। पृथ्वी का सबसे ऊपरी भाग है उसे क्या कहते हैं? सियाल। पृथ्वी का सबसे ऊपरी भाग होता है उसे कहते हैं सियाल। और पृथ्वी का केंद्रीय भाग को कहते हैं निफे या कोर। पृथ्वी के केंद्रीय भाग को क्या कहते हैं? तो निफे कहते हैं या कोर कहते हैं। सार्क देशों में सबसे अधिक साक्षरता वाला देश कौन सा है? तो वह है मालदीव। सार्क देशों में सबसे अधिक साक्षरता वाला देश है मालदीव। और जापान का मैनचेस्टर है ओसाका। जापान का मैनचेस्टर है ओसाका। ईरान की सांस्कृतिक राजधानी है उसको कहते हैं सिराज। ईरान की सांस्कृतिक राजधानी का नाम है सिराज। सबसे अधिक मुस्लिम आबादी वाला देश कौन सा है? तो वह इंडोनेशिया। यहाँ पर मुस्लिमों की जनसंख्या सबसे ज़्यादा है। और विश्व का सबसे अधिक क्रोमियम निकाला जाता है दक्षिण अफ्रीका से। विश्व का सबसे अधिक क्रोमियम निकाला जाता है दक्षिण अफ्रीका से। एकमात्र महाद्वीप जिसमें से कर्क और मकर रेखा निकलती है वो है अफ्रीका। विश्व का सबसे बड़ा नगर जनसंख्या की दृष्टि से कौन सा है? तो वह मैक्सिको सिटी। संसार में सबसे अधिक ऊंचाई पर स्थित झील है कौन सी है दोस्तों? टिटिकाका झील। इसकी स्थिति क्या है? पेरू और बोलिविया की सीमा पर है। ये संसार में सबसे अधिक ऊंचाई पर स्थित झील है। सबसे बड़ा द्वीप समूह है इंडोनेशिया। सबसे बड़ा द्वीप समूह इंडोनेशिया। और सबसे बड़ा द्वीप है ग्रीनलैंड डेनमार्क में। बांग्लादेश की अंतर्राष्ट्रीय सीमा से लगने वाले भारत के राज्य कौन कौन से हैं? जो बांग्लादेश की सीमा से लगते तो पश्चिम बंगाल, असम, मेघालय, त्रिपुरा और मिजोरम। और नाथुला दर्रा कहाँ स्थित है दोस्तों? तो वो सिक्किम में। कहाँ पर है नाथुला दर्रा? सिक्किम में। दस डिग्री चैनल किसे अलग करता है? तो अंडमान को निकोबार द्वीप से। दस डिग्री चैनल अलग करता है अंडमान को निकोबार द्वीप से। और लक्षद्वीप कहाँ पर स्थित है? अरब सागर में। कहाँ स्थित है दोस्तों? लक्षद्वीप स्थित है अरब सागर में। तो दोस्तों ये थे भूगोल के कुछ Important क्वेश्चन। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो इस वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें।